रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। वृद्ध पेंशन के कारण वृद्ध महिला को किया मृत घोषित। एक कहावत को मध्य प्रदेश में चरितार्थ किया जा रहा है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टका शेर खाजा टका शेर भाजा। ऐसा ही रायसेन जिले के बेगमगंज में हो रहा है। एक और मामा शिवराज 10 जून से लाडली बहना के एक हजार रुपए देने जा रहे हैं, वही वृद्ध महिला को पेंशन के कारण मृत घोषित किया जा रहा है। बेसहारा विधवा को रोजगार सहायक ने किया मृत घोषित। मुख्यमंत्री जनसेवा शिविर में महिला ने आकर बताया कि साहब हम मर गए हैं, पर अब हम जिंदा हैं।
हमें पेंशन मिलती दो तीन साल हो गई जाते सो बिल्कुल नहीं और सो कह रही कि मर गई हैं सो दो तीन चार बेर गए पाँच बेर है गए हैं हम तो।
तो सरकार ने तुम्हें मार दो वो तुम जिंदा हो।
हाउ हाउ हम तो जी बैठे। मार दो है सरकार ने बंद कर दी है।
बेगमगंज तहसील के ग्राम पंचायत बड़गुआ का मामला है। पंचायत के सचिव एवं रोजगार सहायकों की मनमर्जी के चलते सामाजिक सुरक्षा पेंशन पाने वाली विधवा, वृद्ध एवं विकलांग परेशान, जिनकी तानाशाही के चलते जे चलते उन्हें कई बार कई माह तक पेंशन नहीं मिलती है, या फिर पंचायत की गुटबाजी के चलते उन्हें मृत अथवा अपात्र बताकर पेंशन बंद कर दी जाती है। ये हर जगह का मामला है। हाल ही में एक ऐसा ही मामला ग्राम पंचायत बड़गवा में देखने को मिला। जब गांव में मुख्यमंत्री जन सेवा शिविर लगा तो इसमें एक चौंकाने वाला मामला सामने आया। जब एक बेसहारा विधवा महिला ने आकर बताया कि हम मर गए हैं साहब, हम जीवित महिला के मुंह से जब शिविर में आवाज गूंजी कि मर गए हैं हम, तो ग्राम पंचायत के रोजगार सहायक ने गांव में गुटबाजी के चलते एक विधवा बेसहारा महिला की पेंशन उसे मृत घोषित करके बंद करा दी। गांव की 70 वर्षीय विधवा महिला शांतिबाई को मृत घोषित करते हुए रोजगार सहायक शिवराज सिंह लोधी ने उसकी भुखमरी की कगार पर पहुंचा दिया है। आज मुख्यमंत्री जनसेवा शिविर के दौरान लड़खड़ाते बामुश्किल पहुंची शांतिबाई ने शिकायत करते हुए बताया कि वह असहाय एवं विधवा है, उसका पालन पोषण करने वाला कोई नहीं है। उसके पति की मृत्यु उसके लग दो साल पहले हो चुकी है।
लगातार दो साल तक निराश्रित विधवा पेंशन मिली, लेकिन पूर्व सरपंच और उनके पुत्र रोजगार सहायक ने उन्हें मृत बताकर पेंशन बंद कर दी। उसमें सभी की फरियाद है, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया। अपनी गुजर बसर के लिए फिर से पेंशन पाने के लिए यह विधवा वृद्ध महिला दर दर भटक रही है, लेकिन उसकी गुहार सुनने वाला कोई नहीं है। आज शिविर में फिर से उसने आकर शिकायत की तो शिकायत के बाद जनपद पंचायत के सीईओ आशीष जोशी ने पोर्टल पर दिखवाया तो वहां पर भी पोर्टल पर उसे मृत बताया जा रहा है। यह पहला मामला नहीं है, जबकि सामाजिक सुरक्षा पेंशन के मामले में पहली शिकायत आई हो। ऐसी कई शिकायत अनेक ग्राम पंचायतों में शिविर के दौरान आ रही हैं, जिसमें गुटबाजी के चलते कई निराश्रितों को पेंशन तो किसी न किसी कारण ग्राम पंचायत के सचिव अथवा रोजगार सहायकों के द्वारा बंद कर दी गई है। अब ग्राम पंचायत स्तर पर लगने वाले मुख्यमंत्री जन सेवा शिविर के दौरान ऐसे मामलों का खुलासा हो रहा है। इस संबंध में जनपद पंचायत सीईओ आशीष जोशी का कहना है कि बड़गवां पंचायत के उस समय रोजगार सहायक शिवराज सिंह लोधी सचिव के भी चार्ज में थे और उनके पिता बाबू सिंह लोधी सरपंच थे। उस समय उन्होंने शांतिबाई को मृत बताकर उसकी पेंशन बंद कर दी थी। उन्हें पेंशन फिर से मिलने लगे, इसके लिए कार्रवाई की गई है और रोजगार सहायक शिवराज सिंह लोधी को कारण बताओ नोटिस देकर स्पष्टीकरण मांगा गया है। स्थिति स्पष्ट होने के बाद उनके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। वर्तमान में अशोक वर्तमान में सरपंच अशोक सिंह ने बताया है कि फिर भी ग्राम पंचायत बड़गवां में सर्वे करा रहे हैं ताकि कोई भी निराश्रित पेंशन योजना से वंचित न रह जाए। हम बिना भेदभाव के काम करेंगे। वर्तमान सचिव मुन्ना सिंह ठाकुर का कहना है कि आप किसी की पेंशन नहीं रुकेगी, जो पात्र है उन्हें जरूर मिलेगी।
ये बड़गवा पंचायत का मामला संज्ञान में आया था। मैं अभी पिछले तीन से चार दिन पहले बड़गवा पंचायत में एक जन समस्या निवारण शिविर में गया था। वहाँ पर वो समस्या आई है तो उसको रिकवर, उसकी आईडी रिकवर करवाने के लिए हमने राज्य स्तर पर भेज दी है। उसको रिकवर करवा के हम उसकी पुनः पेंशन चालू करवा रहे हैं। ये और साथ ही सचिव और ग्राम रोजगार सहायक जो तत्कालीन समय में थे उनसे स्पष्टीकरण मांगा है कि आखिर क्या कारण था उस वक्त ये जो हुआ है वो आखिर कैसे ये त्रुटि हो गई। तो उनसे स्पष्टीकरण आने पर स्पष्ट पता चलेगा कि क्या त्रुटि है, क्या किस त्रुटि के कारण ऐसा हो पाया।
Thank आपका क्या हो गया?
पंचम सिंह ठाकुर। वो दादी की पेंशन नहीं मिल रही, उनको मृत घोषित कर दिया सरकार ने।